Hello everyone, welcome to क्यारासक्से शॉट क्यारासक्से शॉट में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है तो जैसा कि आपको मेरा थमनेल दिख रहा होगा थमनेल में लिखा हुआ है डोबरा चांथी पुल लिखा डोबरा चांथी पुल हाली का यह बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि आप सभी लोगों के इंटर्व्यू में और आने वाले एक्साम्स के लिए बहुत जाजा इंपॉर्टेंट है तो आज में आपको बताने वाले हूँ डोबरा चांथी पुल के बारे में इस वीडियो को पूरा जरूर से देख लिजेगा डोबरा चांथी पुल के विशे में पूरी जानकारी जरूर से हासिल कर लिजेगा यह आपके आने वाले हर एक एक्साम्स और इंटर्व्यूस के लिए बहुत जाज़ा इंपॉर्टेंट है वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें फॉर दर लेटियस नोटिफिकेशन बेल को जरूर से हिट कर देंगे तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो तो बात करते हैं दोबरा चांठी पुल की तो पहले जान लेते हैं कि दोबरा चांठी पुल ये है कहां तो आठ नवेंबर 2020 को उत्तरा खंड के मुख्य मंतरी द्वारा तिहरी गढ़वाल जिले में तिहरी जील पर लंबे समय से प्रतीक्षित दोबरा चांटे पुलका उद्गाटन किया गया है आठ नवेंबर 2020 को उत्तरा खंड में किया गया है वहां के मुख्य मंतरी के द्वारा तिहरी गढ़वाल जिले में तिहरी जील पर बहुत लंबे समय से प्रतीक्षित दोबरा चांटी पुलका उद्गाटन किया गया है आगे देख लेते हैं कुछ important points अब बात कर लेते हैं कुछ important points की तो पहरा point है कि यह देश का सबसे लंबा single lane motorable suspension bridge है तो इसकी quality यह ध्यान रखेगा कि पहरी बात तो यह भारत देश का सबसे लंबा single lane motorable suspension bridge है second point इसका है कि यह ब्रज्यों है वो टिहरी और प्रताप नगर के बीच की यात्रा के समय में डेर घंटे से पाच घंटे तक के समय की कटोती करेगा यानि की budget कर देगा ठीक है कहां ते कहां के बीच में यह ब्रज्यों है वो टिहरी और प्रताप नगर के बीच में next इसका है आपका point कि यह पुल जो है वो 725 मीटर लंबा है तो इस पुल की लंबाई कितनी है 725 मीटर है इसे ध्यान देना है और इस पुल को सारवजनिक उपियोग के लिए खोल दिया गया है यानि कि इसे जो है इस तरह से सारवजनिक कर दिया गया है अब इस पे जो है लोग आ जा सकते है फोर्थ point है तेहरी जील के उपर बने इस सस्पेंशन ब्रिज की लागत 2.96 करोड रुपीज है यानि कि यह जो पुल बनाया गया है तेहरी जील के उपर इसकी लागत जो है वो कितनी है 2.96 करोड नेक्स्ट पॉइंट है 1.Number इस सस्पेंशन ब्रिज से तेहरी जील के प्रतापनगर और धौल धार की लगभग धाई लाग लोगों को लाग मिलने की फूरी उम्मीद है यानि कि जब ये ब्रिज बन जाएगा तो इससे प्रताप नगर और धौल दार के लगबग धाई लाख लोगों को लाब मिलने की पूरी-पूरी संभावना या फिर उम्मीद जताए जा रही है ये भी जानले आप कि तेहरी बान के निर्माण के साथ प्रताप नगर को जिला मुख्याले से जोडने वाला पुल तेहरी जील में जल्मगन हो गया था और जल वहां के जो छेतर के जो अस्थानी लोग हैं उन लोगों को कम से कम सो किलोमीटर की अतिरिक्त दूरी तै करनी पढ़ने थी थी और उसके लिए मजबूर होना पड़ता था तो ये तीर अब ध्यान रखेंगे कि टेहरी बान के निर्माण के साथ साथ प्रताप नगर को जिला मुख्याले से जोडने वाला पुल तेहरी जील में जल्मगन हो गया और चेत्र के अस्थानी लोगों को 100 किलोमीटर की अतिरिक्त दूरी तै करने के लिए मजबूर होना पड़ता था निक्स्ट है कि इसके उद्गाटन के आउसर पर मुख्यमंत्री ने कहा कि डोग्रा चान्टिपुल चेत्र में विकास का एक प्रवेश द्वार होगा बाविश्व में यह अस्थान एक प्रवुख परेटन केंटर के रूप में उभरेगा यह स्थानी लोगों के लिए रोजगार के साधन भी उपलब्द होंगे अब बात करते हैं तहरी बांध की तो भारत का सबसे उचा और दुनिया के सबसे उचे बांधों में से एक है तहरी बांध quality याद रखेगा भारत का सबसे उचा और दुनिया के सबसे उचे बादों में से एक है तिहरी बाद या उत्तराखंड में तिहरी के पास भागे रथी नदी पर बनाया गया है तिहरी बाद कहां बनाया गया है ये बनाया गया है भागे रथी नदी के उपर फिर आती है बाद उत्तराखंड में अवस्तित तीरी जील एशिया के सबसे बड़ी मानव निर्मित जील है ठीक है तो उत्तराखंड में जो जील है तीरी जील ये एशिया की सबसे बड़ी मानव निर्मित जील है इसे भी आपको ध्यान रखना है अब हम बात करते हैं उत्तर मंत्री कौन है वहाँ पर हैं द्रिवेल रिसिंग रावत राजिपाल है बेबी रानी मौर्या और राजबशु है वहाँ का यानि के उत्तरा खंड का कस्तूरी म्रिग तो गाइस तो ये टॉपिक आप बहुत अच्छे से त्यार कर लेजिए क्योंकि हाली की खबर है मैंने बताया आपको 8 नवेंबर को इसका उद्गाटन हुआ है और इसे सारवजिनिक कर दिया गया है दोबरा चांटे पुल को तो आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट ह आने वाले किसी भी आपके इंटर्व्य और इक्जाम्स में ये पूछा जा सकता है तो पूरी तरह से वीडियो को देख लिजेगा आपस खाले देखने में ही आपको समझ में आ जाएगा कुछ लिखने और नोट करने की जरुवत नहीं है इसमें तो यह हो गाइस की वीडि को सब्सक्राइब कर देबर तो है अपने नेक्स वीडियो में देख केर इन बाबाई